आइसलैंड में दिन की धधकती हुई शुरुआत, लेकिन लावा के ये फव्वारे रेकजेन्स प्रायद्वीप पर ज्यादा मुश्किलें पैदा कर रहे हैं। एक पाइपलाइन जो तीस हजार लोगों को गर्म पानी की आपूर्ति करती थी, अब पिघलती हुई चट्टान की जद में है और पर्यटन क्षेत्र ब्लू लगून को जाने वाली सड़क कट गई है। बीते साल दिसंबर के बाद ये ज्वालामुखी तीसरी बार फूटा है, लेकिन वैज्ञानिकों को इसका पहले से अंदेशा था।
Now that these eruptions are repeating themselves, the scientists uh, now have a much better idea what is the breaking point for magma through the ground.
अब जब ये लावा बार बार निकल रहा है तो वैज्ञानिकों के पास बेहतर विकल्प हैं कि जब मैग्मा ज़मीन से निकलने ही वाला होगा तो वो उसे ट्रैक करेंगे।
So they've been tracking how the ground is inflating as magma is coming up from deep, and now they can tell with a lot more certainty
वो देखेंगे कि ज़मीन की सतह कैसे फूल रही है और गहराई से ऊपर की ओर आ रही है। ऐसा करके वो बता पाएँगे कि मैग्मा कब तक ज़मीन की गहराई को चीरते हुए बाहर निकलेगा।
ground.
ग्रिंडाविक शहर की एक सड़क बर्बाद हो गई है, लेकिन इस बार शहर को बचा लिया गया है। पर बड़ी चिंता पास के जियोथर्मल पावर स्टेशन को लेकर है। सेंसर ने पता लगाया है कि मैग्मा के भूमिगत प्रवाह के कारण इसके चारों ओर की जमीन ऊपर उठ रही है। ऐसे में इस महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे की सुरक्षा के लिए तैयारियां की गई हैं। इस क्षेत्र में लगातार लावा आने की घटनाएं 800 साल पहले भी हुई थी और वो दो दशकों तक चली। तो क्या वैज्ञानिकों को लगता है कि इतिहास खुद को दोहरा रहा है?
There's evidence for about three of these types of
इस क्षेत्र में पिछले चार हज़ार सालों में इस तरह की लगभग तीन घटनाओं के प्रमाण मिलते हैं। तो ये फिलहाल हमारी उम्मीदों के मुताबिक ही हो रहा है। उम्मीद अपेक्षाकृत छोटे और अल्पकालिक विस्फोटों की एक श्रृंखला की, जिनमें दरारों से लावा निकलेगा और नए प्रायद्वीपों का निर्माण होगा।
शोधकर्ताओं की इस क्षेत्र पर पैनी नजर है। वो हर बार कुछ नया सीख रहे हैं, लेकिन सवाल उठता है कि ज्वालामुखी फटने का ये नया दौर कब तक चलेगा। वैज्ञानिक मानते हैं कि इसमें कई साल या सदियां भी लग सकती हैं।